Rashtriya Military School भर्ती 2021। नमस्कार दोस्तों, Naukri Jankari यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rashtriya Military School भर्ती 2021 के बारे में। यहां पर हम आपको पूरा डिटेल से बताने वाले हैं कौन-कौन सी आपको इस भर्ती में पोस्ट मिल रही है, वहीं सैलरी के बारे में भी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं LDC, cook, barber, lab assistant इस तरह की नौकरी करना, तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पोस्ट नेम के बारे में। हम बात करेंगे कौन-कौन सी आपको पोस्ट मिल रही है, वहीं कौन सी कैटेगरीज में आपको यह पोस्ट मिल रही है। यहाँ पे देख सकते हैं name of the post and pay scale आपको कितना मिलेगा तो वो आपको बताया गया है। एक नंबर पर आपको लैब असिस्टेंट की वैकेंसीज मिल रही है। पे स्केल आपका रहने वाला है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये और पे लेवल आपका यहाँ पे देखिएगा लेवल थ्री के तहत आपकी सैलरी यहाँ पर रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप सेकंड नंबर वैकेंसीज के बारे में बात करें तो आपको ldc की पोस्ट मिल रही है। वहीं देखिएगा आपका पे स्केल उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये रहेगा और लेवल आपका सेकंड रहने वाला है। इसी के साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर पोस्ट के बारे में बात करें तो इस भर्ती में आपको COOK की पोस्ट मिल रही है। आपका पे स्केल उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये रहेगा और लेवल सेकंड के तहत रहने वाला है। थर्ड नंबर पर पोस्ट के बारे में हम बात कर लेते हैं, ग्राउंड्समैन की आपको पोस्ट मिल रही है। पे स्केल आपका अठारह हज़ार रुपये रहने वाला है लेवल फर्स्ट के तहत। आगे आप देखिएगा अगर आप मेस या वेटर की नौकरी करना चाहते हैं तो वो भी आपको यहाँ पे मौका मिल रहा है। लास्ट में यहाँ पे देखिएगा मसालची की आपको यहाँ पे पोस्ट मिल रही है। पे स्केल आपका अठारह हज़ार रुपये लेवल फर्स्ट के तहत रहने वाली है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आपको पोस्ट के बारे में बता दिया गया है कि कौन सी कैटेगरीज में आपको कितनी पोस्ट इस भर्ती में मिल रही है। तो यहाँ पे देखिएगा आपको लैब असिस्टेंट की टोटल जनरल में एक पोस्ट मिल रही है। वहीं दोस्तों आप देख सकते हैं ldc की भी एक पोस्ट जनरल कैटेगरी से मिल रही है। यहाँ पे COOK की भी एक पोस्ट मिल रही है। वहीं यहाँ पे ग्राउंड्समैन की टोटल आपको चार पोस्ट मिल रही है। जनरल की तीन पोस्ट है, एससी की एक पोस्ट आपको यहाँ पर मिल रही है। यहाँ पे देखिएगा आपको थर्ड नंबर फोर्थ नंबर पर आप वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे तो टोटल आपको तेरह पोस्ट इस भर्ती में यहाँ पर मिल रही है। दोस्तों आगे चलेंगे तो यहाँ पे देखिएगा आप एक नंबर पर यहाँ पे डिटेल से बताया गया है लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए क्या कुछ यहाँ पे देखिएगा हाई सेकेंडरी पास आपसे यहाँ पर मांगी गई है। लोअर डिविजनल क्लर्क के लिए यहाँ पे देखिएगा ट्वेल्थ पास यहाँ पे मांगी गई है। वहीं आपसे टाइपिंग भी यहाँ पर मांगी गई है। COOK के लिए दसवीं पास मांगी गई है। वही आपको नॉलेज होना चाहिए इंडियन कुकिंग का। आगे दोस्तों आप देख सकते हैं सभी कैटेगरीज की यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको बताई दी गई है। वहीं आयु सीमा के बारे में बात करें तो लैब असिस्टेंट के लिए यहाँ पे अठारह साल से लेकर पच्चीस साल आयु सीमा है।
ldc के लिए 18 साल से लेकर 25 साल, COOK के लिए 18 साल से लेकर 25 साल। और यहाँ पे डिटेल से आपको बता दिया गया है कितने आपको यहाँ पर छूट मिलने वाली है। फॉर्म फीस के बारे में बात करें तो पचास रुपये फॉर्म फीस रहने वाली है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फॉर्म भरने की अंतिम तिथि के बारे में यहाँ पर आपको बता दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे देखिएगा आपको बता दिया गया है कब से कब तक आपको फॉर्म भरना है। तो यहाँ पे देखिएगा the closing date will be पैंतालीस डेज आपको बता दिया गया है कि जो एडवर्टाइजमेंट विभाग के द्वारा जारी किया गया है न्यूज़पेपर में, उसके 45 दिनों तक आप इस भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको चाहिए इस भर्ती नोटिफिकेशन की पीडीएफ फाइल तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।